सो हे गाइस, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं IRB infrastructure developer limited के बारे में। जैसा कि आप देखोगे भाई, आज जो ना कंपनी के क्वार्टर टू के नंबर आए हैं। पीछे स्टॉक के अंदर आपने देखा होगा एक दो दिन भर दस परसेंट की तेजी भी बनी थी, लेकिन आज फिर से स्टॉक आपको जो है तीन साढ़े तीन परसेंट टूटे हुए नजर आ रहे हैं। तो चलिए फटाफट से हम जो है इसके क्वार्टर टू के नंबर देख लेते हैं, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे क्या आने वाले टाइम में शेयर के अंदर अच्छी तेजी बनने के संकेत हैं या फिर नहीं है। तो चलिए फटाफट से हम जो है पहले इसके क्वार्टर टू के जो नंबर आए हैं ना वो देख लेते हैं कैसे आए हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे हम बात करेंगे कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में, जो टोटल वैल्यू दी गई है इन रुपीज़ लाख में दे रखी है, लेकिन मैं आपको जो ना ये करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊंगा। अगर बात करें यहाँ पर क्वार्टर के एंडेड में, और यहाँ पर आप देखोगे हाफ ईयर एंडेड आपको दिया गया सिक्स मंथ, तो यहाँ पर क्वार्टर एंडेड की बात करें तो टोटल इनकम अब की बार जो जनरेट होती हुई नजर आई है वो है एक हज़ार चार सौ अड़तीस करोड़ की। जी हाँ, एक हज़ार चार सौ अड़तीस करोड़ की। प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे एक हज़ार नौ सौ पचानवे करोड़ की थी। तो प्रीवियस क्वार्टर से अब की बार आप देखोगे इसके रिवेन्यू में हमें जो ना गिरावट देखने को मिली है भाई, ठीक है। और वहीं आप देखोगे हाफ ईयर की हम बात करें तो हाफ ईयर में आप देखोगे हमें जो ना रिवेन्यू में जंप देखने को मिला है, बट अब की बार क्वार्टर वन क्वार्टर बेसिस पर इसके रिवेन्यू में गिरावट है। और वहीं आप देखोगे इसका जो एक्सपेंस है, टोटल खर्चे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो भाई बारह सौ अट्ठावन करोड़ के थे, प्रीवियस क्वार्टर में आप देखोगे चौदह सौ बावन करोड़ के। तो प्रीवियस क्वार्टर से एक्सपेंसेस में गिरावट है, ये अच्छी बात है। तो अब की बार आप देखोगे जो रिवेन्यू है वो इसके एक्सपेंसेस ज़्यादा है, तो इसका मतलब कंपनी को फिर से प्रॉफिट हुआ है। कितना प्रॉफिट हुआ है वो भी आप देख सकते हो। प्रॉफिट फॉर द पीरियड या आफ्टर टैक्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो भाई आफ्टर टैक्स जो प्रॉफिट बचा है कंपनी को वो है पिचासी करोड़ तीस लाख का। प्रीवियस क्वार्टर में आपको तीन सौ तिरसठ करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था। तो प्रीवियस क्वार्टर से बहुत ज़्यादा खराब रिजल्ट आते हुए नजर आया, जिसकी वजह से स्टॉक आज आपको तीन साढ़े तीन परसेंट गिरावट पर देखने को मिल रहा है। हाफ ईयर की हम बात करें तो हाफ ईयर में आप देखोगे प्रॉफिट में जंप है, अच्छी बात है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आप देखोगे बहुत ज़्यादा खराब रिजल्ट आते हुए नजर आया है। और वहीं आप देखोगे ईपीएस की बात करें यानी अर्निंग पर शेयर, तो इस क्वार्टर में एक रुपये इकतालीस पैसे, प्रीवियस में छः रुपये एक पैसे था। तो प्रीवियस क्वार्टर से यहाँ पर आप अंदाज़ा लगा सकते हो कैसा रिजल्ट आते हुए नजर आया है। तो इसके द्वारा अगर बात करें कुछ अनाउंसमेंट की, तो इसके द्वारा कुछ भी अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। अगर कोई बोनस वगैरह या फिर जो डिविडेंड वगैरह अनाउंसमेंट होता तो वो मैं आपके साथ जो ना शेयर जरूर करता। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, और आने वाले टाइम में शेयर प्राइस के अंदर हमें जो ना और ज़्यादा गिरावट भी देखने को मिल सकती है। And thank you for watching the video.